हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो यहां पे देखिए, आज हम लोग Future Retail के बारे में, Future Retail लिमिटेड के बारे में देखते हैं। और आज ये बहुत ही बड़ा मतलब कि नीचे की तरफ में ये आके बंद हुआ है। तो इसमें देखिए, इसमें मैं आपको चार्ट के हिसाब से यहाँ पे सब कुछ समझाता हूँ। और ये देख लीजिए आप लोग कि वॉल्यूम यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ के और ये ट्रेड हो रहा है आजकल। तो इसमें बहुत ही बड़ा इसमें पॉजिटिव न्यूज़ है और वो पॉजिटिव न्यूज़ मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। और इसमें हम लोग technical analysis करेंगे और उस technical analysis को देख के और आप लोग इसको इसमें बाई कर सकते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जो लोग सोच रहे हैं कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही अच्छा होगा। और लास्ट में जाके आप लोग एक डिसीजन ले पाएंगे कि आखिर हम लोग इस स्टॉक में अभी हम लोग क्या कर पाएँ। तो देखिए, यहाँ पे मैं यहाँ पे लाइन चार्ट लगाया है मैंने और ये चीज़ अभी लाइन चार्ट चल रहा है। यहाँ पे मैं कैंडल स्टिक चार्ट लगाता हूँ। तो देखिए, कैंडल स्टिक चार्ट में अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बहुत ही बड़े वॉल्यूम के साथ, बहुत ही बड़े वॉल्यूम के साथ यहाँ पे बहुत ही बड़ा सा कैंडल बना था। तो ये कैंडल हम लोग को बता रहा था कि एक नीचे की तरफ, जो कि नीचे की तरफ आ रहा था डायरेक्शन, वहाँ से एक शार्प करेक्शन यहाँ पे देखने को मिला है और शार्प ऊपर की तरफ में ये बढ़ के बंद हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए, अभी ये दो दिन से जो कि जो बड़ा वाला कैंडल था, बड़े वाले कैंडल के बाद में एक, उसके बाद एक स्मॉल कैंडल बना और उसका जो विक था और जो यहाँ पे टेल था वो हालांकि यहाँ पे आप लोग को बराबर दिख रहा होगा। और वही चीज़ कंटिन्यू हुआ एक दिन बाद भी, तो वो नेगेटिव की तरफ में कंटिन्यू हुआ। ये जहाँ पहले यहाँ ये जहाँ पहले नीचे की तरफ में ओपन हुआ था और ऊपर की तरफ में क्लोज़ हुआ, वहीं ये अगला कैंडल ऊपर की तरफ में ओपन हुआ और नीचे की तरफ में यहाँ पे क्लोज़ हुआ है। तो ये देखिए, अगर बड़े कैंडल के बाद में एक आपको छोटा कैंडल और पॉजिटिव कैंडल दिखता है और उतने ही मैग्नीट्यूड का अगर आपको कैंडल दिखता है तो वो एक पॉजिटिव साइन माना जाता है। और ये चीज़ अगर मान लीजिए यहाँ पे है तो ये बुल्स और बियर्स में ये बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग चल रहा है यहाँ पर कि इसको ऊपर ले जाएँ या फिर नीचे रहने दें। तो यहाँ पर देखिए, वॉल्यूम भी यहाँ पर मतलब उतना ज़्यादा है नहीं, ज़्यादा डिक्रीज़ यहाँ पे किया हुआ है। पहले दो दिन कम से कम यहाँ पे थर्टी मिलियन के आसपास में आप लोग देख पा रहे हैं कि थर्टी मिलियन के आसपास में इसका जो वॉल्यूम था वो रहा। और उसके बाद में जो अगला दिन का कैंडल ये बना है, ये वाला कैंडल है, उसमें वॉल्यूम थोड़ा सा डिक्रीज़ होता हुआ यहाँ पे आपको दिख देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ देखिए, ये यहाँ पे ये जो पॉजिटिव चीज़ है यहाँ पे, ये बहुत ही ज़्यादा ये Future Retail लिमिटेड को ये ऊपर लेके जा सकता है। मैंने दस दिन पहले एक वीडियो बनाया था और उसमें जब ये एक सौ नौ, एक सौ आठ रुपये के आसपास में चल रहा था, तभी मैंने आपको बताया था कि इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसका हंड्रेड रुपीज़ के आसपास में दिख रहा है। तो ये हंड्रेड रुपीज़ के आसपास में ये वाला जो मैंने यहाँ से वीडियो बनाया था, ये वाला आप लोग देख पा रहे हैं, ये वाला जो कैंडल था यहाँ से मैंने वीडियो बनाया था। उसके बाद मैंने बोला था कि हंड्रेड रुपीज़ का कैंडल यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का जो सपोर्ट है वहाँ से बहुत ही बड़ा ये मूव ले सकता है अपर की तरफ में, और वैसा ही हुआ। मैंने कई बार वीडियो बनाया हुआ है, आलोक इंडस्ट्रीज़ पे भी मैंने बोला था कि तेज़ी का संकेत आपको दिख रहे हैं, मुझे दिख रहे हैं यहाँ पर, और मैं Deep technical analysis करता हूँ इन सारे स्टॉक्स में। यहाँ भी मैंने बोला था कि ये डबल टॉप बना है, तो डबल टॉप में हमेशा ही अगर ऐसे कोई भी स्टॉक बनता है तो ये डबल टॉप माना जाता है और वहाँ से स्टॉक नीचे आता है थोड़ा सा, तो वो करेक्शन भी हुआ और यहाँ तक नीचे की तरफ में आया था और फिर से हंड्रेड रुपीज़ के सपोर्ट को लेके और फिर से ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ से मेरा टारगेट कम से कम एक सौ पचास रुपये का है। ये अभी इसमें एक इनगल्फिंग बुलिश बनेगा और इनगल्फिंग बुलिश बन के ये ऊपर की तरफ में ये ट्रेड करता हुआ आपको दिखेगा। ये मेरा प्रोबेबिलिटी है यहाँ पे, क्योंकि इसमें वॉल्यूम्स भी बढ़ रहे हैं और जब आरएसआई आप लोग देखेंगे या फिर मनी फ्लो इसमें देखने जाएंगे तो मनी फ्लो भी बहुत ज़्यादा इसमें आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको विश्वास ना हो तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पे एम एफ आई आपको दिखा देता हूँ। एम एफ आई से आपको पता चल जाएगा कि कितने पैसे इसमें डाले जा रहे हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे अगर हम लोग देखने जाएँ तो ये जो हाईएस्ट लेवल है हमारा, फिर से इसी हाईएस्ट लेवल पे ये स्टॉक पहुँच चुका है और ये हाईएस्ट लेवल पे जाके और कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा नीचे की तरफ में आता है, तो वही नीचे की तरफ में यहाँ आया क्योंकि ये मनी फ्लो बहुत ज़्यादा हो गया और मनी फ्लो ज़्यादा होने के चलते थोड़ा सा नीचे की तरफ करेक्शन में आता है। तो वही ये रेड वाला कैंडल है, थोड़ा सा इसमें प्रॉफिट बुकिंग हुआ है और फिर से ये ऊपर की तरफ में जाने के लिए तैयार है। तो अभी देखिए ये हमारा एम एफ आई हो गया। अगर मैं आपको आर एस आई दिखाऊं तो रिलेटिव स्ट्रेंथ भी इसमें पॉजिटिव दिख रहा है और रिलेटिव स्ट्रेंथ के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे चेक करने जाएं तो रिलेटिव स्ट्रेंथ इसमें बहुत ही ज़्यादा आपको पॉजिटिव देखने को मिलेगा। तो अगर हम लोग इसमें <clears throat> रिलेटिव स्ट्रेंथ हमारा अगर इसमें मैं बता दूं तो 60 टू 70 के आसपास में दिख रहा है। तो ये अभी थोड़ा सा नीचे की तरफ आया हुआ है और इसका अगर हम लोग वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस देखें तो वो 124 के आसपास में दिख रहा है, जो कि वॉल्यूम वेटेड वॉल्यूम के हिसाब से वेट करके और इसका प्राइस बताया जा रहा है। तो वो अपने प्राइस के आसपास में है, जो कि यहाँ पे 123 आप लोग देख रहे हैं, 123 है नॉर्मल प्राइस और इसका वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस जो है वो हमारा 124 का दिख रहा है। तो ये बहुत ही पॉजिटिव है। यहाँ पे इसका हाई भी बना है 134 के आसपास में, 134 में हाई है और 124 का इसका वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस है। तो ये इससे नीचे ही ट्रेड कर रहा है, तो ये बाई करने के लिए भी बहुत अच्छा टाइम है आपके लिए। तो मैं हमेशा इस पर वीडियो बनाते रहता हूँ और भी और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं आपको इसमें अलग से आपको बताऊँगा। और इसमें मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको जो कि अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में है। तो अपॉर्चुनिटीज़ में अगर हम लोग यहाँ पे देखने जाएं तो हाईएस्ट रिकवरी इसका हुआ है यहाँ पे बहुत ही जल्दी, मतलब 52 वीक्स में इसका हाईएस्ट रिकवरी यहाँ पे देखा जा रहा है। और हाईएस्ट रिकवरी मतलब एक या दो दिन में जो कि हाईएस्ट रिकवरी यहाँ पे होता है वो एक दो दिन में बहुत ही ज़्यादा इसने रिकवरी किया है और वो भी वॉल्यूम के साथ में किया है। तो अगर वॉल्यूम के साथ में अगर <clears throat> कोई भी स्टॉक ऊपर जाता है तो उसको हम लोग बहुत ही पॉजिटिव मानते हैं। तो यहाँ पे ये पॉजिटिव है और इसका फंडामेंटल्स भी अच्छा है। मैंने बहुत सारे वीडियोस डाले हैं इसके ऊपर, इसके फंडामेंटल्स के ऊपर, तो आप लोग देखते रहिए और जो भी इसमें लेटेस्ट न्यूज़ रहेगा मैं आपको बताते रहूँगा। और इसमें बहुत ही बड़ी तेज़ी इसमें आपको देखने को मिल सकती है और ये कम से कम एक सौ पचास रुपये के टारगेट प्राइस पे ये जाके रुक सकता है कम से कम टू टू थ्री वीक्स में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका पी भी जो हम लोग प्राइस बाई अर्निंग निकालते हैं, पी भी इसका लेस देन टेन है, तो आप लोग को बाई करने में कोई दिक्कत नहीं है, आपको सस्ता मिल मिल रहा है और रिलेटिव स्ट्रेंथ जो है वो भी बहुत अच्छा है इसमें, मतलब कि इन्वेस्टर्स जो हैं इसमें ये रुचि दिखा रहे हैं और इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, तो इसके चलते इसका प्राइस और भी बढ़ेगा और वन फिफ्टी के रुपीज़ के आसपास में आपको ज़्यादा दिख सके दिखे दिखेगा आपको वन टू ये टू टू थ्री वीक्स में। तो ये मेरा एनालिसिस है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप लोग वीडियो लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो Intangers India के चैनल पर विजिट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और भी कुछ न्यूज़ रहेगा तो मैं वीडियो लाते रहूँगा, आप लोग चैनल पर बने रहिए। थैंक यू दोस्तों।